Hello students, I I T brain में आपका स्वागत। आज हम physics में क्लास इलेवेंथ के टॉपिक Combination of Errors पे डिस्कस करेंगे। सो uh, क्या डिस्कस करेंगे इस टॉपिक के अंदर एक बार uh, समझें। अभी तक हमने एरर से रिलेटेड डिस्कशन में एरर्स के टाइप और उनकी टर्मिनोलॉजी यानी एब्सोल्यूट एरर, रिलेटिव एरर, इन सभी टर्म्स को समझा है। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि मैथमेटिकल ऑपरेशंस के केस में एरर से हम किस तरीके से डील कर सकते हैं। सो, इस बात को समझने के लिए मान लीजिए ए और बी दो फिजिकल क्वांटिटीज हैं और किसी एक्सपेरिमेंट में जब इनकी वैल्यू को कैलकुलेट किया गया तो एरर्स के साथ इनका आउटकम आया A plus minus delta A और B plus minus delta B। अब मान लीजिए कि एक third quantity Q in quantities A और B से एक फॉर्मूले से कनेक्ट की गई है, यानी कि A और B quantity की हेल्प से कि Q quantity को समेशन के रूप में प्रेजेंट किया जा सकता है और हमें A और B की एरर्स के हेल्प से Q में एरर को कैलकुलेट करना है। तो कैसे किया जाएगा इस तरीके का प्रॉब्लम सॉल्व, एक बार समझें। तो Q का वैल्यू A plus B के इक्वल है। अब ध्यान दें कि अगर मैं एरर लिमिट्स के साथ A और B को प्रेजेंट करूं और ये मानूं कि A और B की एरर के साथ एसोसिएटेड Q की एरर डेल्टा Q है, तो इसी इक्वेशन वन को एरर्स के साथ हम लिख सकते हैं Q plus minus delta Q equal to A plus minus delta A plus B plus minus delta B। और अगर इस फॉर्मूले को मैं प्रेजेंट करूं ओपन करके सारे टर्म्स सेपरेट करके, तो यह बन जाएगा A plus B plus minus delta A plus minus delta B, यानी Q plus minus delta Q को A plus B plus minus delta A plus minus delta B से प्रेजेंट किया जाएगा। और आप देख पा रहे हैं कि अगर Q का वैल्यू A plus B यहां अप्लाई किया जाए तो इस Q term को A और B से कैंसिल किया जा सकता है। सो जो फाइनल आउटकम इस प्रोसेस में आया वो है plus minus delta Q equal to plus minus delta A plus minus delta B। तो ये जो आउटकम आया इसे हम कुछ इस तरह से स्टेट कर सकते हैं कि अगर एक क्वांटिटी Q दो क्वांटिटीज के समेशन से दी जा रही है तो Q का एरर A और B के एरर के सम से दिया जा सकता है। सो Q में एरर को A और B में एरर के सम से प्रेजेंट किया जा सकता है। एक बात यहां पर और ध्यान दें कि हमने एल्जेब्रिकली इस बात को सॉल्व करने की कोशिश की। अगर हम कैलकुलस से भी इसे सॉल्व करते, यानी अगर हम डिफरेंशिएशन की हेल्प लेते और सभी टर्म को सेल्फ डिफरेंशिएट करते तो हमें मिलता delta Q plus minus equal to plus minus delta A plus minus delta B. So आप कैलकुलस की हेल्प से भी इस एल्जेब्रिकल स्टेप को सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको जहां पर रिक्वायरमेंट हो आप कैलकुलस भी यूज कर सकते हैं। कैलकुलस भी एक कंफर्टेबल वे देता है इस तरीके की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सो, दो क्वांटिटीज के सम में एरर कैलकुलेट करने के लिए हम उन दो क्वांटिटी की एरर्स को ऐड करते हैं। ये पहला आउटकम आया है। इसी प्रकार मान लें कि एक फिजिकल क्वांटिटी ए और बी के डिफरेंस से दी जा रही है और हमें ए और बी का with with errors value A plus del A plus minus delta A और B plus minus delta B पता है। हमें इन दोनों की हेल्प से क्यू में एरर को कैलकुलेट करना है। तो जैसा हमने एडिशन के केस में सॉल्व किया कि अगर मैं एरर लिमिट्स के साथ ये मानते हुए कि क्यू में एरर डेल्टा क्यू है इस प्रेजेंटेशन को लिखूं तो ये बनेगा Q plus minus delta Q is equal to A plus minus delta A minus B plus minus delta B। और अब अगर मैं प्रेजेंट करूं टर्म्स को सेपरेट करके थोड़ा सा अरेंज करके तो Q plus minus delta Q का वैल्यू आ जाएगा A minus B plus minus delta A और ये बन जाएगा minus plus delta B which can be written as plus minus delta B। यहां पर आप देख पा रहे हैं एरर को प्लस और माइनस हमने एब्सोल्यूट एरर में पढ़ा था कि एरर एरर ही है, चाहे वो पॉजिटिव साइड कैलकुलेट हो या negative side. So minus plus या प्लस माइनस लिखने को हम सेम सेंस में यूज कर रहे हैं। अब अगर Q का value A minus B apply किया जाए तो इस टर्म के कैंसिलेशन के बाद जो एरर कैलकुलेट हुआ है Q में वो है plus minus delta A plus minus delta B। इस स्टेटमेंट को देखकर हम समझ सकते हैं कि जो रूल एडिशन के केसेस में अप्लाई होता है वही सब्ट्रैक्शन के केसेस में भी अप्लाई होगा। कैलकुलस का यूज करके जैसे आपने एडिशन में सॉल्व किया था आप सब्ट्रैक्शन में भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो, हम एक स्टेटमेंट जनरली बोल सकते हैं कि एडिशन या सब्ट्रैक्शन दोनों मैथमेटिकल ऑपरेशन में अगर किसी क्वांटिटी Q को दो या दो से ज्यादा टर्म्स के एडिशन के फॉर्म में प्रेजेंट किया जा रहा है या उसे दो टर्म के सब्ट्रैक्शन के रूप में प्रेजेंट किया जा रहा है तो उन केसेस में टोटल Q quantity की एरर उन सभी इंडिविजुअल क्वांटिटीज के एरर के सम से दी जाए। यानी किसी क्वांटिटी को अगर कई क्वांटिटीज दो या दो से ज्यादा क्वांटिटीज के एडिशन के रूप में प्रेजेंट किया जाए तो Q की एरर उन सभी क्वांटिटीज की एरर्स के सम के बराबर होती है और ऐसा ही रूल सब्ट्रैक्शन के केस में भी यूज होता है। आगे बढ़ते हैं। अगर हम इसके बाद मल्टीप्लिकेशन पे बात करें, तीसरे मैथमेटिकल ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन के केस में अगर हम एक फॉर्मूला क्रिएट करें तो सिमिलर केस को मल्टीप्लिकेशन में लेने पर मान लीजिए ए और बी दो क्वांटिटीज हैं जिनको एरर के साथ A plus minus delta A और B plus minus delta B calculate किया गया है, और किसी फिजिकल क्वांटिटी Q को A और B के साथ कुछ इस तरीके की कनेक्टिविटी दी गई है, यानी इस केस में Q A और B के प्रोडक्ट के बराबर है। और अब हमें Q में एरर को कैलकुलेट करना है A और B की एरर के टर्म में। तो जैसा हमने अभी तक किया, हम A और B को विद विद एरर्स प्रेजेंट कैसे कर सकते हैं ये स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे। मान लेते हैं A और B की इन एरर्स से एसोसिएटेड Q की एरर डेल्टा Q है, तो विद एरर्स इस इक्वेशन वन को हम प्रेजेंट कर सकते हैं Q plus minus delta Q is equal to A plus minus delta A into B plus minus delta B। अब अगर इस फॉर्मूले को हम सॉल्व करें, कंप्लीटली ओपन करें इसके राइट साइड टर्म्स को, तो यह बनेगा Q plus minus delta Q equal to A into B plus minus A delta B plus minus B delta A। आप ध्यान देते रहे, और final term plus minus delta A delta B। अब यहां पर ध्यान दें, चूंकि हम एरर्स की बात कर रहे हैं तो हम ये माइंड मेकअप करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं कि जो डेल्टा ए और डेल्टा बी के वैल्यूज हैं वो अपनी एक्चुअल वैल्यू के कंपैरेटिवली इग्नोरेबली स्मॉल है। हम ये मान के चल रहे हैं कि जो एरर है वो एक परसेंट से लेकर पॉइंट वन परसेंट की रेंज में है या उससे भी कम एज्यूम करके चल रहे हैं। सो अगर एरर का वैल्यू एग्जैक्ट वैल्यू से बहुत मिनिमल है, यानी कि अगर एरर्स के वैल्यू अपनी एक्चुअल वैल्यू से इग्नोरेबली स्मॉल है, तो उस कंडीशन में इस एक्सप्रेशन के डेल्टा ए और डेल्टा बी प्रोडक्ट वाले टर्म को इग्नोर किया जा सकता है। इस टर्म को इग्नोर करने के अलावा अगर हम Q का वैल्यू ए भी अप्लाई करते हैं तो Q के टर्म को कैंसिल किया जा सकता है। इन दो चेंजेस के बाद हमें मिलेगा equation plus minus delta Q equal to plus minus A delta B plus minus B delta A। और अब अगर हम इसे डिवाइड करें इक्वेशन वन से, लेफ्ट साइड को लेफ्ट और राइट साइड को राइट में डिवाइड करें, या आप ऐसा कह सकते हैं कि अगर हम Q से बोथ साइड डिवाइड करें तो उस Q को लेफ्ट में तो मैं Q लिख रहा हूं, लेकिन राइट में उसे A B present कर रहा हूं। क्योंकि Q और A B same है तो ऐसा करने से किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा। अब अगर मैं इस फॉर्मूले को दो पार्ट में ब्रेक कर दूं तो मुझे फाइनल आउटकम मिलेगा delta Q over Q plus minus equal to A को कैंसिल करने के बाद plus minus delta B over B plus minus delta A over A। यहां मैंने A और इधर B cancel किया है। सो, अब मुझे इक्वेशन मिली है plus minus delta Q by Q equal to delta B by B plus minus and plus minus delta A by A।
सो, जो आउटकम आया है उसे हम कुछ ऐसे स्टेटमेंट के रूप में बोल सकते हैं कि अगर कोई क्वांटिटी Q दो क्वांटिटी के प्रोडक्ट पे डिपेंड करती है, उनके प्रोडक्ट से दी जाती है, तो उस क्वांटिटी में रिलेटिव एरर को उन दोनों क्वांटिटीज A और B के रिलेटिव एरर के सम से दिया जा सकता है। यहां पर ध्यान रहे, प्लस माइनस एरर के पॉजिटिव और नेगेटिव नेचर को एक्सप्लेन कर रहे हैं और दोनों expressions plus minus delta B by B और plus minus delta A by A के बीच में एक पॉजिटिव साइन हम अप्लाई कर सकते हैं। सो हम जान रहे हैं यहां पर कि रिलेटिव एरर क्यू क्वांटिटी की दोनों क्वांटिटीज ए और बी की रिलेटिव एरर्स के सम के रूप में दी जा रही है, उस केस में जब क्यू को ए और बी के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्लेन किया जा रहा है। एक बात यहां पर और ध्यान दें कि इस केस में भी कैलकुलस का पूरा बेनिफिट स्टूडेंट ले सकता है। अगर वो यहां पर इस इक्वेशन वन को कैलकुलस से सेल्फ डिफरेंशिएट करता सभी टर्म्स को, तो उसे मिलता delta Q plus minus equal to A delta B plus minus और प्लस माइनस बी डेल्टा ए। यहां पर ध्यान दें, कैलकुलस लगाने के बाद सभी टर्म्स में प्लस माइनस मैं अप्लाई कर रहा हूं। So plus minus delta Q equal to plus minus A delta B plus minus B delta A, और यही लाइन हमको मिली थी जब हमने एल्जेब्रिकली सॉल्व करके इसे इस थर्ड लाइन में पहुंचाया था। सो, अब हम समझ सकते हैं कि दोनों साइड क्यू से डिवाइड करने के बाद ये स्टेटमेंट इसी फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा। सो, आप मल्टीप्लिकेशन के केस में भी कैलकुलस का यूज कर सकते हैं। सो, इस तरीके से कैलकुलस से भी एक स्टूडेंट इस प्रकार की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। सो, अलजेब्रा से जो कंफर्टेबल है वो एल्जेब्रिकली, और जो कैलकुलस से कंफर्टेबल है वो कैलकुलस से भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो, इस तरीके से एडिशन और सब्ट्रैक्शन में तो एब्सोल्यूट एरर को एब्सोल्यूट एरर के सम के रूप में दिया जाता है, लेकिन मल्टीप्लिकेशन के केस में रिलेटिव एरर क्यू की ए और बी की रिलेटिव एरर के सम के रूप में दी जाती है। आपको यह ध्यान रखना होगा कि एडिशन सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन में एब्सोल्यूट एरर्स को ऐड किया जाता है, लेकिन मल्टीप्लिकेशन के केस में रिलेटिव एरर्स को ऐड करके क्यू का एरर कैलकुलेट किया जा रहा है। एक चौथे ऑपरेशन डिवीजन पर भी हम यहां पर बात करेंगे। अगर हम ये सभी प्रोसेस डिवीजन के लिए अप्लाई करें, यानी हम मान लें कि जो क्यू क्वांटिटी है वो ए और बी के डिवीजन के रूप में प्रेजेंट की जा रही है, तो इस केस में कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे एक बार आप समझें। मान लें हमने क्यू क्वांटिटी को ए अपॉन बी से प्रेजेंट किया है। अब क्यू क्वांटिटी को ए और बी के रेशियो के रूप में प्रेजेंट करने पर अगर मैं ए और बी को एरर लिमिट के साथ A plus minus delta A और B plus minus delta B consider करूं और ये मानूं कि इनसे एसोसिएटेड क्यू को एरर लिमिट्स में Q plus minus delta Q लिखा जा सकता है, तो Q plus minus delta Q को हम A plus minus delta A और B plus minus delta B के रेशियो के रूप में प्रेजेंट कर सकते हैं। यानी जो expression Q equal to A B present किया जा रहा है उसे एरर्स के साथ Q plus minus delta Q equal to A plus minus delta A upon B plus minus delta B कहा जा सकता है। अब अगर इस इक्वेशन में मैं Q का value A by B apply करूं और इसे राइट साइड शिफ्ट करूं तो हमें मिलेगा plus minus delta Q equal to A plus minus delta A upon B plus minus delta B minus A upon B. अब थोड़ा इसे सॉल्व करते हैं, उसके बाद आगे डिस्कस करेंगे। सो ये बन जाएगा plus minus delta Q equal to B plus minus delta B into B, ये दोनों एल सी एम आएंगे और न्यूमरेटर पे बनेगा A plus minus delta A multiply to B and B plus minus delta B multiply with A. अगर हम इस टर्म को थोड़ा और सॉल्व करें तो हमें मिलेगा plus minus delta Q is equal to A into B plus minus delta A into B minus B into A and minus plus जो कि प्लस माइनस ही है A into delta B divided by B plus minus delta B into B। यानी कि डेल्टा क्यू प्लस माइनस को प्रेजेंट किया जा सकता है इस तरह से। अब अगर मैं ए बी टर्म को कैंसिल करता हूं तो मुझे मिलेगा plus minus delta Q is equal to plus minus B delta A plus minus A delta B divided by B into B plus minus delta B. अब यहां पर ध्यान दें कि ये डिनोमिनेटर का डेल्टा बी चूंकि बी के सामने इग्नोरेबल है तो इसे बी के सामने इग्नोर करने पर डिनोमिनेटर के टर्म को बी स्क्वायर से प्रेजेंट किया जा सकता है। सो डेल्टा क्यू का वैल्यू प्लस माइनस लिमिट में B delta A plus minus और A delta B plus minus और बी स्क्वायर के रेशियो से दिया जा रहा है। अब अगर इस इक्वेशन को हम क्यू से डिवाइड कर दें बोथ साइड तो हमें मिलेगा plus minus delta Q over Q is equal to plus minus B delta A plus minus A delta B divided by B square over Q की जगह मैं राइट साइड में ए बाय बी अप्लाई कर रहा हूं। यहां पर ध्यान दें क्यू और ए बाय बी सेम है, सो लेफ्ट में क्यू और राइट में ए बाय बी से डिवाइड किया जा सकता है। इसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा plus minus B delta A plus minus A delta B divided by A into B. और फिर बिल्कुल मल्टीप्लिकेशन के केस की तरह अगर मैं इसे दो पार्ट में ब्रेक करूं तो ये बन जाएगा plus minus delta Q by Q equal to plus minus delta A upon A plus minus delta B upon B. यानी कि Q की रिलेटिव एरर को इस केस में A के रिलेटिव एरर और B के रिलेटिव एरर के सम के रूप में दिया जा सकता है। सो, इस तरीके से डिवीजन के केस का आउटकम भी वही है जो मल्टीप्लिकेशन के केस का है, यानी डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन दोनों ही स्थितियों में जो रिलेटिव एरर है Q quantity की, उसे A और B quantities की रिलेटिव एरर्स के सम के रूप में दिया जा सकता है। सो, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस एक जैसे हैं, एडिशन और सब्ट्रैक्शन के केस एक जैसे हैं। एक बात यहां पर और ध्यान दें कि अगर इस केस में भी स्टूडेंट कैलकुलस का यूज करना चाहे तो वो कैलकुलस के यूज से भी इस क्वेश्चन का आउटकम ले सकता है। एक बार स्टेप्स थोड़ा सा समझ लें कैसे करना होगा। यहां पर कैलकुलस को एक मैथमेटिकल ऑपरेशन के लिए ही बस लिया जा रहा है। कैलकुलस को यूज करके आप एल्जेब्रिकली जो एल सी एम लेके लंबा चौड़ा कैलकुलेशन था उससे बच जाते हैं। यही स्टेप कैलकुलेशन सिंप्लीफाई कर देता है। बाकी ये आप अपना माइंड मेकअप रखें कि जब आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं तो डेल्टा ए का value plus minus error limits में है, यानी हम पॉजिटिव और नेगेटिव किसी भी एरर को एरर ही कंसिडर कर रहे हैं। सो, अगर मैं इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करूं सेल्फ रिस्पेक्ट में तो ये बन जाएगा डेल्टा क्यू, जिसे मैं एरर लिमिट के साथ प्लस माइनस लिख रहा हूं, equal to B into delta A plus minus minus A into delta B plus minus divided by B square. और अब अगर नेक्स्ट लाइन में मैं इस प्लस माइनस को इस माइनस से इन्वॉल्व करूं तो ये माइनस प्लस बन जाएगा, बट जैसा हम जानते हैं कि एरर को एरर कहा जाता है, चाहे वो पॉजिटिव साइड हो या नेगेटिव साइड हो। यानी मैं क्या कहना चाहता हूं, मेरी बात समझे कि अगर एक स्टूडेंट अपने किसी एक्सपेरिमेंट में एक बार ट्रू वैल्यू से एक्स यूनिट छोटी रीडिंग लाता है और दूसरी बार ट्रू वैल्यू से एक्स यूनिट बड़ी रीडिंग लाता है और उन दोनों का एवरेज निकाल के एग्जैक्ट ट्रू वैल्यू निकाल देता है, तो भी उसके एक्सपेरिमेंट को एक सही एक्सपेरिमेंट नहीं माना जाएगा, क्योंकि इस कंडीशन में ये एब्सोल्यूट वैल्यू निकालने पर दोनों ही एरर एडिसिव नेचर की होंगी और यही माना जाएगा कि उस स्टूडेंट ने इस एक्सपेरिमेंट को एरर के साथ किया किया है। यानी कि एरर चाहे पॉजिटिव नेचर की हो या नेगेटिव नेचर की, एरर एरर है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि किसी एक्सपेरिमेंट में पहले कुछ पॉजिटिव एरर करें, फिर कुछ नेगेटिव एरर करें और फिर ये जस्टिफिकेशन दें कि देखिए सर फाइनल आंसर तो सही ही आ गया। तो ये सही होना सही नहीं है। यही वजह है कि एरर को हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू के टर्म में प्रेजेंट किया जाता है। सो, अगर मैं इस माइनस को प्लस माइनस के साथ मल्टीप्लाई करूं तो ये बन जाएगा b plus minus delta A और माइनस प्लस जिसे प्लस माइनस ही लिखा जा सकता है, A plus minus delta B। यहां पर भी इस प्लस माइनस को मैं यहां फ्रंट पे प्रेजेंट कर रहा हूं बी के, तो ये बन जाएगा plus minus B delta A plus minus A delta B divided by B square. और इसके बाद आप जानते हैं, क्योंकि एल्जेब्रिक स्टेप्स में भी पूरा कैलकुलेशन करने के बाद क्वेश्चन की लास्ट लाइन से एक लाइन पहले जो आउटकम आया था वो यही था। इसके बाद आप जानते हैं कि मुझे क्यू से डिवाइड करना होगा दोनों ओर, और क्यू से डिवाइड करने के बाद इसे दो पार्ट में ब्रेक करने पर मुझे वो फॉर्मूला रिलेटिव एरर के रूप में मिल जाएगा जो मुझे इससे पहले एल्जेब्रिक मेथड से मिला था। सो, हम कह सकते हैं अपने इतने डिस्कशन के आधार पर कि कैलकुलस अलजेब्रा के किसी भी केस का सब्स्टिट्यूटेड वे दे सकती है। आप कैलकुलस से भी इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं और अलजेब्रा से भी सॉल्व कर सकते हैं। जो आउटकम आए हैं उन पर हमेशा नजर बनाए रखें। एडिशन और सब्ट्रैक्शन के केस में एब्सोल्यूट एरर्स को जोड़ा जाता है, जबकि मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस में रिलेटिव एरर्स को जोड़ा जाता है। एक सिचुएशन आपके सामने और रखूंगा, हालांकि ये एक कोरोलरी ही समझी जानी चाहिए, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए, इसीलिए मैं बता रहा हूं कि अगर किसी क्वांटिटी को किसी क्वांटिटी ए की पावर के रूप में प्रेजेंट किया गया है, मान लीजिए किसी क्वांटिटी क्यू को ए की इंटीग्रल पावर एन के रूप में दिया जा रहा है और आपसे ए की एरर को डेल्टा ए कंसीडर करते हुए क्यू में एरर पूछने की कोशिश की जा रही है, तो इस केस को आप अपने मल्टीप्लिकेशन केस के जैसा ही समझें, क्योंकि आप इस एक्सप्रेशन को a into a into a n times form में प्रेजेंट कर पाएंगे। और अब अगर इस तरीके से प्रेजेंट करने के बाद आप इस क्यू में एरर को कैलकुलेट करें तो यह बन जाएगा delta Q upon Q plus minus equal to delta A upon A plus minus, और इसी प्रकार plus minus delta A by A n times लिखा जा सकता है। यहां पर मैंने किसी प्रकार का कैलकुलेशन नहीं किया है, केवल मल्टीप्लिकेशन में थोड़ी देर पहले जो फॉर्मूला हमने कैलकुलेट किया था उसे अप्लाई कर दिया है। सो, उस फॉर्मूले को अप्लाई करके जो आउटकम मुझे मिल रहा है वो है plus minus delta Q by Q equal to n multiple of plus minus delta A by A. यानी आप Q के एरर को A के एरर के n multiple के रूप में एक्सप्लेन कर सकते हैं। यानी अगर किसी फॉर्मूले में किसी क्वांटिटी को किसी दूसरी क्वांटिटी की पावर के फॉर्म में लिखा जाता है तो रिलेटिव एरर में उस पावर नंबर को मल्टीप्लाई करके उस नई क्वांटिटी Q का एरर कैलकुलेट किया जा सकता है। एक बात यहां पर आपको और समझनी होगी कि इंटीग्रल वैल्यू के लिए तो हमने इस तरह से प्रेजेंट कर दिया इसे, अगर ये वैल्यू इंटीग्रल ना हो तो उस केस में भी इस तरीके के आउटकम एप्लीकेबल हैं। एक बार मैं उसे भी एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आप समझें। लेकिन उस केस में चूंकि आप इसे इंटीग्रल केस की तरह a into a into a लिखने में कंफर्टेबल नहीं होंगे, आप समझ सकते हैं कि अगर ये पावर थ्री बाय टू होती या ये पावर अगर सेवन बाय थ्री होती तो आप इस तरीके से इंटीग्रल प्रेजेंटेशन नहीं दे पाते। सो आप कुछ इस तरह से इसे सॉल्व करें कि मान लें कि ए में error plus minus delta A होने पर एसोसिएटेड क्यू का error plus minus delta Q है, तो इस फॉर्मूला वन को एरर के साथ Q plus minus delta Q equal to A plus minus delta A to the power n से प्रेजेंट किया जा सकता है। इस बार n एक इंटीग्रल वैल्यू नहीं है, यहां पर यह मान के चलें कि इस बार n एक इंटीग्रल वैल्यू नहीं है, मैं इसे एक फ्रैक्शन या एक रियल नंबर के रूप में कंसिडर कर रहा हूं। So Q plus minus delta Q को अगर आप A plus minus delta A to the power n के फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं और दोनों ओर Q से डिवाइड कर दे तो ये बनेगा Q और इस तरफ मैं A to the power n लिख रहा हूं। आप देख पा रहे हैं कि Q और A to the power n same है, तो लेफ्ट राइट में इन दोनों से डिवाइड करने पर इसकी वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ये सही ही होगी। सो सॉल्व करने पर यह बनेगा one plus minus delta Q upon Q is equal to one plus minus delta A upon A to the power n। और अब अगर मैं इसे एक्सपेंड करूं कुछ टर्म्स तक बाइनोमियल थ्योरम की हेल्प से, तो यह बनेगा one plus minus delta Q by Q is equal to one plus minus n into delta A by A plus minus other higher terms. अब यहां पर ध्यान दें कि अदर टर्म्स को मैंने प्रेजेंट नहीं किया है, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर डेल्टा ए एरर है ए में तो उस डेल्टा ए का वैल्यू ए के कंपैरेटिवली इग्नोरेबली स्मॉल होगा, और अगर ignorably small delta A A के कंपैरेटिवली है तो डेल्टा ए अपॉन ए की हायर पावर्स इन टर्म्स के सामने, इन दोनों टर्म्स के सामने इग्नोरेबली स्मॉल हो जाएंगी। सो, आगे के सभी टर्म्स को नेग्लेक्ट करने पर जो आउटकम मुझे मिलेगा वो होगा one plus minus delta Q by Q equal to one plus minus n multiple of delta A by A। और अब अगर मैं वन को कैंसिल करूं दोनों तरफ से तो ये मुझे पता लगेगा कि delta Q by Q plus minus equal to n multiple of plus minus delta A by A, यानी ए में जो रिलेटिव एरर है उसके एन मल्टीपल से क्यू में रिलेटिव एरर को दिया जा सकता है। सो, इस तरह से आप किसी ऐसे केस में भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे पावर केसेस में जहां पावर एक इंटीग्रल वैल्यू ना होके कोई फ्रैक्शनल वैल्यू है। सो, इस तरीके से आप नॉन इंटीग्रल केसेस में भी और इंटीग्रल केसेस में भी इस आउटकम को पता लगा सकते हैं। सो एडिशन और सब्ट्रैक्शन में एब्सोल्यूट एरर्स को जोड़ा जाता है, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में रिलेटिव एरर्स को जोड़ा जाता है, और पावर रेज केसेस में पावर को relative error of the quantity से मल्टीप्लाई करके क्यू में एरर को पता लगाया जाता है। सो, एक ही एरर अगर मालूम है तो पावर से एक ही एरर को, रिलेटिव एरर को मल्टीप्लाई करके क्यू में एरर को कैलकुलेट किया जा सकता है। सो, ये डिफरेंट डिफरेंट मैथमेटिकल ऑपरेशन से रिलेटेड केसेस मैंने आपको बताए Combination of Errors में। एक बात पे और ध्यान दें कि जो डिस्कशन अभी तक हमने यहां किए, हमने डिफरेंट डिफरेंट केसेस में एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, पावर केसेस सभी को वन बाय वन डिस्कस किया। अगर हम एक ऐसे केस पर डिस्कस करें जिसमें ये सारी पॉसिबिलिटीज एक साथ अवेलेबल हो, मान लीजिए किसी फॉर्मूले Q को कुछ इस तरह से कई फिजिकल क्वांटिटी से कनेक्ट किया जा रहा है, इसमें मैं a to the power x, b to the power y और c to the power z को यूज कर रहा हूं। सो, मान लें कि किसी फिजिकल क्वांटिटी Q को a to the power x, b to the power y और c to the power z से कुछ ऐसे कनेक्ट किया जा रहा है। इस तरह का सुपर केस हम इसलिए बना रहे हैं ताकि हम मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और पावर केसेस को एक साथ समझ सकें। सो, क्या इस केस में भी एक डायरेक्ट रिजल्ट हम निकाल पाएंगे या हमें result addition, subtraction, multiplication, division और पावर में अलग अलग ही निकालना होगा? सो, इस बात को जानने के लिए अगर हम इस केस को थोड़ा आगे बढ़ाएं तो ये कैसे आगे बढ़ेगा एक बार समझें कि अगर मैं मान लूं कि ए में होने वाला error plus minus delta A है, बी में होने वाला error plus minus delta B है और सी में error plus minus delta C है, और इन सभी एरर से एसोसिएटेड एरर जो क्यू में डेवलप हो रहा है वो प्लस माइनस डेल्टा क्यू है। तो इस फॉर्मूले को एरर्स के साथ प्रेजेंट किया जा सकता है कुछ इस तरह से, Q plus minus delta Q is equal to A plus minus delta A with X power, B plus minus delta B with Y power and C plus minus delta C with Z power. अब जो रिजल्ट हमारे सामने है, अगर हम इस रिजल्ट में दोनों ओर लॉगरिथम का यूज करें, यानी अगर हम लॉग टेक करें दोनों ओर, तो हमें जो रिजल्ट मिलेगा वो होगा log of Q plus minus delta Q is equal to x multiple of log A plus minus delta A plus y multiple of log B plus minus delta B minus z log of C plus minus delta C। यहां पर मैंने जिस फॉर्मूले को यूज किया है, आप जानते हैं उस फॉर्मूले को कि जो टर्म मल्टीप्लाई होते हैं लॉग में वो ऐड हो जाते हैं सेपरेट लॉग्स के साथ और पावर मल्टीप्लाई हो जाती है लॉग में। यानी जिन फॉर्मूलों को मैं यूज कर रहा हूं एक बार आपने देख लें कि log m into n को log m plus log n लिखा जा सकता है, log m upon n को log m minus log n लिखा जा सकता है और log m to the power n को n times log m लिखा जा सकता है। सो, ये तीनों फॉर्मूले मैंने एक साथ इस इक्वेशन में यूज किए हैं। आप ध्यान से देखें, मैंने सभी की पावर्स को इस थर्ड फॉर्मूले से मल्टीप्लाई कर दिया है लॉगरिथम वैल्यूज में, मल्टीप्लिकेटिव टर्म्स को मैंने एडिशन में कन्वर्ट कर दिया है और डिवीजन को सब्ट्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया है। सो, इन तीनों फॉर्मूलों को यूज करके हम log q plus minus delta q को कुछ इस तरह का प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। और अगर यही फॉर्मूला मैं अप्लाई करूं अपनी इस बेसिक इक्वेशन में तो मुझे मिलेगा log q equal to x log a plus y log b minus z log c। और अब अगर मैं इन इस इक्वेशन वन से इक्वेशन टू को, या मान लीजिए इस इक्वेशन टू से इस इक्वेशन थ्री को सब्ट्रैक्ट करूं, वन इक्वेशन इसे डिफाइन किया गया है, सो इस इक्वेशन टू से इस इक्वेशन थ्री को माइनस करने पर हमें मिलेगा log q plus minus delta q minus log q। और इस फॉर्मूले से आप देख पा रहे होंगे कि log m minus log n को log m by n लिखा जा सकता है। सो, अगर मैं इस फर्स्ट इक्वेशन से सेकंड इक्वेशन को माइनस करूं और आने वाले आउटकम को इस फॉर्मूले से लिखूं तो यह बनेगा log q plus minus delta q by q। एक बार इस स्टेप को और समझें कि log m minus log n को log m by n लिखा जा सकता है और ये इस फॉर्मूले नंबर टू के अकॉर्डिंगली हो रहा है। So log q plus minus delta q by q हो जाएगा x times, x को मैंने कॉमन ले लिया है, log a plus minus delta a upon a plus y times plus y times ये साइन जो माइनस करने की वजह से चेंज हुए हैं वो लिखे गए हैं। So plus y times log b plus minus delta b by b, और ये थर्ड टर्म में माइनस कॉमन लेने पर ये बन जाएगा log c plus minus delta c by c। आप ध्यान दें कि इन सभी एक्सप्रेशन को लिखते समय इस इक्वेशन के टू फॉर्मूले को ही यूज किया गया है। अब अगर मैं इसे दो पार्ट में सेपरेट करके प्रेजेंट करूं सभी टर्म्स में, तो मेरी अगली लाइन क्या होगी उसको ध्यान दें, वो बन जाएगी log of one plus minus delta q by q is equal to x multiple of log one plus minus delta a by a plus y multiple of log one plus minus delta b by b, और थर्ड टर्म बन जाएगा माइनस z multiple of, यहां पर ध्यान दें मैं एक z को लिखना भूल गया था, यहां पर मैं फिर लिख रहा हूं इसे, so minus z multiple of log one plus minus delta c by c।
यानी कुछ इस तरह से आप इस एक्सप्रेशन को प्रेजेंट कर सकते हैं अगर आप इन सभी टर्म्स को दो पार्ट में डिवाइड कर दें। तो इस डिवीजन के बाद अब हमारे पास जो फाइनल एक्सप्रेशन आया है वो है log one plus minus delta Q by Q equal to x log one plus minus delta A by A plus y log one plus minus delta B by B minus z log one plus minus delta C by C। यहां पर ध्यान दें, कई बार स्टूडेंट के माइंड में ये बात आती है कि सर इस प्रॉब्लम में आपने लॉगरिथम क्यों यूज किया जबकि इससे पहले किसी भी प्रॉब्लम में आपने लॉग यूज नहीं किया था। तो ध्यान दें कि लॉग भी अलजेब्रा का ही एक पार्ट है, उसे उन कंडीशंस में यूज किया जाता है जहां पर उसके इस्तेमाल से मैथमेटिकल कैलकुलेशन सिंप्लीफाई हो जाए। यहां पर डायरेक्ट इस प्रॉब्लम को अगर हम मैथमेटिकली यानी फैक्टराइजेशन से या अलजेब्रा से सॉल्व करते तो ये काफी डिफिकल्ट प्रॉब्लम होती। यही वजह है कि लॉग का यूज करके इस पावर प्रॉब्लम में से पावर को एक मल्टीपल टर्म के रूप में कन्वर्ट करने की कोशिश की गई है। इस ऐसा करने से अलजेब्रा के बेसिक बिहेवियर में कोई फर्क नहीं पड़ा है, केवल हमें कैलकुलेशन में थोड़ा सिंप्लीफाइड स्टेप ही मिले। सो, इस तरीके का स्टेप लिया जा सकता है किसी भी ऐसी प्रॉब्लम में जहां पर आप पावर प्रॉब्लम को लेकर के प्रॉब्लम को कैलकुलेट होता हुआ कैलकुलेटिव होता हुआ देख पा रहे हैं। सो log लेने के बाद ये फाइनल एक्सप्रेशन मुझे कुछ इस तरह का मिला है और अब मैं एक फॉर्मूला यहां पर यूज करने वाला हूं। इसे आप लॉग का एक्सपेंशन मान सकते हैं। मैं यहां पर प्रेजेंट कर रहा हूं, आप ध्यान से देखें कि हम जानते हैं log one plus x को x minus x square upon two plus x cube by three minus and dash dash expression से प्रेजेंट किया जाता है। और चूंकि यहां पर जो डेल्टा क्यू बाय क्यू है वो एक फ्रैक्शन है और उसका न्यूमरेटर डेल्टा क्यू क्यू के करस्पॉन्डिंगली बहुत छोटा है और ऐसा ही सभी ब्रैकेट में लिखे टर्म्स के साथ हो रहा है, तो हम वन के कंपैरेटिवली इसे इग्नोरेबली स्मॉल टर्म मान के इस टर्म की हायर पावर को नेग्लेक्ट कर सकते हैं अपने एक्सपेंशन में। सो, अगर मैं इस फॉर्मूले में इन सभी टर्म को लॉग की हेल्प से एक्सपेंड करूं और हायर पावर टर्म्स को नेग्लेक्ट मान के हटा दूं तो log one plus x को x लिखा जा सकता है और उस फॉर्मूले को इस इक्वेशन में यूज करने पर हमें मिल जाएगा log one plus x equal to plus minus delta Q by Q। एक बार फिर ध्यान से देख लें कि log one plus x का एक्सपेंशन आपके सामने है, लेकिन छोटी x की वैल्यूज के लिए हायर पावर्स को इग्नोर करने पर आप log one plus x को x कह सकते हैं। तो लेफ्ट टर्म बन जाएगा plus minus delta Q by Q equal to x multiple of plus minus delta A by A plus y multiple of plus minus delta B by B और minus Z multiple of plus minus delta C by C. और चूंकि माइनस को प्लस माइनस से मल्टीप्लाई करने पर ये माइनस प्लस बन जाएगा और हम जानते हैं कि वो दोनों सेम सेंस में ही यूज होंगे, तो आप अपने आंसर को लिख सकते हैं plus minus delta Q by Q equal to X multiple of plus minus X multiple of delta A by A लिख लें आप, या plus minus delta A by A के साथ भी रख सकते हैं आप, plus Y multiple of plus minus delta B by B plus Z multiple of minus plus delta C by C, that is equivalent to plus minus delta C by C. So जो एरर आया है Q की वैल्यू में वो है plus minus delta Q by Q equal to X multiple of error in A plus Y multiple of error in B plus Z multiple of error in C. यहां पर ध्यान दें, कई बार स्टूडेंट इस माइनस के प्लस कन्वर्जन को समझने की कोशिश नहीं करता है, तो यहां पर यह बात हमेशा ध्यान देते रहे कि एरर्स चाहे पॉजिटिव साइड हो या नेगेटिव साइड हो, एरर एरर ही है, इसीलिए वो कभी सब्ट्रैक्टिंग नेचर की नहीं हो सकती है, वो हमेशा एडिसिव ही रहेंगी नेचर में। यही वजह है कि इस पूरे क्लिप में एरर्स को समझाने के लिए मैं डेल्टा ए की वैल्यू, डेल्टा बी की वैल्यू, डेल्टा क्यू की वैल्यू के साथ प्लस माइनस साइन लेते हुए चल रहा हूं, ताकि आप ये एक पल के लिए भी न भूलें कि आप एरर लिमिट्स पे काम कर रहे हैं। एरर चाहे पॉजिटिव साइड हो वैल्यूज के या नेगेटिव साइड हो, दोनों ही कंडीशन में एरर को एरर ही माना जाएगा। मैंने थोड़ी देर पहले भी ये बात कही थी, मैं एक बार फिर कह देता हूं कि अगर कोई स्टूडेंट ट्रू वैल्यू से कुछ यूनिट एक्स यूनिट कम वैल्यू अपने एक ऑब्जर्वेशन में लाता है और अपने दूसरे ऑब्जर्वेशन में ट्रू वैल्यू से एक्स यूनिट बड़ी वैल्यू लाता है और बाद में इन दोनों को एवरेज करके ट्रू वैल्यू निकाल के दे देता है, तो उसके एक्सपेरिमेंट को एग्जैक्ट एक्सपेरिमेंट नहीं माना जाएगा। यह नहीं माना जाएगा कि उसने बिल्कुल परफेक्ट एक्सपेरिमेंट किया है। वो ये जस्टिफिकेशन देगा, इसे गलत माना जाएगा कि उसके एक्सपेरिमेंट के दोनों एरर्स आपस में कंपनसेट हो गए हैं। तो यही मैं आपको बार बार इस क्लिप में बताना चाहता हूं कि एरर कंपनसेट नहीं होते हैं। यही वजह है कि एरर को एब्सोल्यूट एरर के टर्म में पढ़ा जाता है और उसके मॉडुलस को कैलकुलेट करने के बाद उसकी वैल्यू निकाली जाती है। सो, यहां पर मैं इस माइनस को इस प्लस माइनस से मल्टीप्लाई करके प्लस में कन्वर्ट कर रहा हूं और प्लस में कन्वर्ट करने के बाद यहां पर आए माइनस प्लस को मैंने बार एक बार फिर से प्लस माइनस में लिख दिया है। हालांकि आप इसे माइनस प्लस भी लिखेंगे तो ऐसा करने से जनरलाइजेशन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो माइनस प्लस भी प्लस माइनस जैसा ही सेंस देगा। सो, इस तरीके से हम इस रिजल्ट को एक स्टेप में भी पता लगा पाएंगे। सो, इस तरीके से आप सारे रिजल्ट जो आपने अभी तक निकाले सेपरेट सेपरेट स्टेप्स में, उन्हें एक कंबाइंड रिजल्ट के रूप में पता लगा सकते हैं। इस रिजल्ट से आपको मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और पावर के सभी केसेस एक साथ जानने को मिले हैं। एडिशन और सब्ट्रैक्शन का केस हमने अलग से डिस्कस किया है, उसमें हमने सीखा है कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑपरेशंस में एरर्स एब्सोल्यूट एरर के सम से दिए जाते हैं, जबकि और सभी ऑपरेशंस में इन्हें रिलेटिव एरर की हेल्प से एक्सप्लेन किया जाता है। एक बात यहां पर और बता दूं कि इस केस में भी अगर कोई बच्चा कैलकुलस को यूज करना चाहे तो वो कैलकुलस को यूज कर पाएगा। हालांकि मैं सजेस्ट करूंगा कि कैलकुलस यूज करने से पहले आप इसकी सिंप्लिसिटी के लिए लॉग का स्टेप इस केस में भी जरूर लें। यानी दोनों ओर लॉग लेने के बाद इस इक्वेशन को आप कन्वर्ट कर सकते हैं कुछ ऐसे, ये बन जाएगी log q equal to x log a plus y log b minus z log c। और इस फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद अब अगर आप इसे सेल्फ डिफरेंशिएट करें, इसके सारे टर्म्स को अगर आप सेल्फ डिफरेंशिएट करें तो आपको मिलेगा delta one by q delta q plus minus equal to x multiple one by a plus minus delta a plus y multiple one by b plus minus delta b minus z multiple one by c plus minus delta c। और हर बार की तरह मैं इसे प्लस करके इसे माइनस प्लस कर दे रहा हूं। और इसका क्या सेंसिबिलिटी है, इसका क्या फिजिकल सिग्निफिकेंस है, वो मैंने आपको बताया कि इस स्टेप या इस चेंज के पीछे कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन नहीं छुपा है, इसके पीछे एक रीजनिंग है। और वो रीजनिंग यही है कि एरर आप चाहे पॉजिटिव साइड करें या नेगेटिव साइड, आप प्लस साइड एरर को माइनस साइड एरर से कंपनसेट नहीं कर सकते। So plus minus delta q by q equal to x multiple of plus minus delta a by a plus y multiple of plus minus delta b by b plus z multiple of plus minus delta c by c. So finally ये रिजल्ट वही है जो रिजल्ट आपने इससे पहले पता लगाया था अलजेब्रा की हेल्प से। सो, कैलकुलस की हेल्प से भी आप इस रिजल्ट को पता लगा सकते हैं और कैलकुलस की हेल्प से आप इसे ज्यादा इजीली कैलकुलेट कर पाएंगे। सो मैथमेटिकल स्टेप्स कम हो जाते हैं जब आप कैलकुलस से सॉल्व करते हैं किसी प्रॉब्लम को। हालांकि हमने इससे पहले ये देखा कि बाइनोमियल थ्योरम की हेल्प से अलजेब्रा से भी इसे सॉल्व किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, एक इंपॉर्टेंट टर्म पे और डिस्कस करेंगे ताकि ये पूरी डिस्कशन एक कंप्लीट डिस्कशन बन जाए और हर प्रकार के केस में हम फॉर्मूले को यूज कर पाए। एक रिजल्ट पे मैं और बात करूंगा आप लोगों से कि अगर कभी किसी क्वांटिटी को कई क्वांटिटीज की हेल्प से कुछ ऐसे प्रेजेंट किया जाए। जैसे कई बार हम देखते हैं ऑप्टिक्स में हमारे सामने कुछ ऐसे केसेस आते हैं, या रेजिस्टेंस जब पैरेलल में जुड़े हों या कैपेसिटर सीरीज में जुड़े हों, तो कई सिचुएशंस में हमारे सामने कुछ ऐसे फॉर्मूले आते हैं जिसमें कोई क्वांटिटी अदर क्वांटिटीज से रेसिप्रोकली कनेक्ट होती है, यानी कुछ इस तरीके का फॉर्मेट होता है one by Q equal to one by A plus one by B. तो अब सवाल उठता है कि क्या इस केस में भी हम वही प्रोसेस आगे बढ़ाएंगे जो अभी तक हमने बढ़ाई है? तो मेरा जवाब है बिल्कुल हाँ, वैसे ही इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व किया जाएगा जैसे अभी तक हमने सभी प्रॉब्लम सॉल्व किए हैं। एक बार फिर से अगर हम इस केस में ये मान लें कि ए में error plus minus delta A है और बी में error plus minus delta B है, और इन दोनों से एसोसिएटेड क्यू की error plus minus delta Q है, तो एरर के साथ इस फॉर्मूले को हम लिख सकते हैं one upon Q plus minus delta Q equal to one upon A plus minus delta A plus one upon B plus minus delta B. यहां पर मैं इसे डेल्टा ए और डेल्टा बी लिखूंगा, ये मैंने बाय मिस्टेक ए और बी लिख दिया था। सो, अगर ए में error plus minus delta A और बी में error plus minus delta B है और इससे एसोसिएटेड एरर क्यू में प्लस माइनस डेल्टा क्यू है, तो one upon Q plus minus delta Q को one upon A plus minus delta A और plus one upon B plus minus delta B से दिया जा सकता है। अब अगर इस इक्वेशन टू में मैं इक्वेशन वन को माइनस करूं या मैं वन से टू को माइनस कर लेता हूं कंफर्ट के लिए, तो मुझे क्या आउटकम मिलेगा एक बार देखें। One upon Q minus one upon Q plus minus delta Q equal to one upon A minus one upon A plus minus delta A plus one upon B minus one upon B plus minus delta B. यहां पर आप ध्यान दें हमने करस्पॉन्डिंग टर्म्स माइनस किए हैं और पहली इक्वेशन से दूसरी इक्वेशन को माइनस करने के पीछे वजह यह है कि जब इनका एल सी एम लिया जाएगा तो यह टर्म इस टर्म से अपने आप ही आगे आ जाएगा। अब अगर मैं एल सी एम लूं तो यह बन जाएगा Q and Q plus minus delta Q, जो कि डिनोमिनेटर पे आएंगे, और न्यूमरेटर पे मुझे मिलेगा Q plus minus delta Q minus Q। और इसी प्रकार के एक्सप्रेशन इन दोनों टर्म्स और इन दोनों टर्म्स में भी बनेंगे, तो ये बन जाएंगे A plus minus delta A minus A upon A and A plus minus delta A, और सेकेंड टर्म बनेगा B plus minus delta B minus B upon B into B plus minus delta B. और फाइनली इसे अगर मैं कैलकुलेट कर लूं तो ये मुझे मिलेगा, फाइनल रिजल्ट जो मुझे मिलेगा एक बार आप उसे देखें, ये बन जाएगा plus minus delta Q upon Q into Q plus minus delta Q. और चूंकि डेल्टा क्यू क्यू के कंपैरेटिवली इग्नोरेबली स्मॉल है तो इसे यहां से नेग्लिजिबली स्मॉल मान के हटाने पर मुझे मिल जाएगा plus minus delta Q upon Q square equal to Plus minus delta A upon A square plus minus delta B upon B square. यहां पर मैंने सभी टर्म्स में डिनोमिनेटर के plus minus delta A plus minus delta B और प्लस माइनस डेल्टा क्यू को करस्पॉन्डिंग क्वांटिटी के सामने इग्नोर कर दिया है। सो, हमें यहां पर मिलता है plus minus delta Q by Q square equal to plus minus delta A by A square plus minus delta B by B square. यानी इस केस में जब Q का ए बी से रिलेशन कुछ इस तरह का है, one by Q equal to one by A plus one by B, तो आने वाला आउटकम जो मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन का बेसिक फॉर्मूला है उसके जैसा नहीं है। यहां पर वो एरर सम के रूप में नहीं दिया जा रहा है जैसा मल्टीप्लीकेशन में दिया जाता है। लेकिन अगर हम इस फॉर्मूले को थोड़ा सा अरेंज करें तो यह बनेगा plus minus delta Q by Q divided by Q equal to plus minus delta A upon A divided by A plus minus plus plus minus delta B plus plus minus delta B by B upon B. यानी इस केस में Q के रिलेटिव एरर और Q का रेशियो, A के रिलेटिव एरर और A के रेशियो और B के रिलेटिव एरर और B के रेशियो के सम से दिया जा रहा है। तो डिफरेंट डिफरेंट केसेस में आउटकम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में आ सकते हैं, लेकिन सभी रिजल्ट्स को पता लगाने का जो बेसिक तरीका है वो हर केस में एक जैसा ही रहेगा। यहां पर भी हमने A और B के रिलेटिव एरर से Q के एरर को कनेक्ट करने की कोशिश की है। A और B में एरर को डेल्टा A और डेल्टा B मान करके, Q के एरर को डेल्टा B consider करके उन्हीं एल्जेब्रिक स्टेप्स को यूज किया है जैसा हम मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस में कर रहे हैं। सो आउटकम इस एल्जेब्रिक स्टेप के सॉल्व होने के बाद कुछ भी आ सकता है, वो डिफरेंट डिफरेंट केसेस में डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। सो, यहां पर आप डायरेक्ट रिलेटिव एरर का फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यही वजह है कि इस केस पर हम एक बार अलग से डिस्कस कर रहे हैं। एक बात यहां पर और ध्यान दें, क्या अगर कोई स्टूडेंट इस केस को भी कैलकुलस की हेल्प से जस्टिफाई करना चाहता है तो इसमें आप डिफरेंशिएशन का यूज कर सकते हैं। अब कैसे ये स्टेप सॉल्व होगा एक बार समझें। वन बाय क्यू का वैल्यू वन बाय ए और वन बाय बी के सम से दिया जा रहा है। अगर मैं इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करूं वेरिएबल के रिस्पेक्ट में, सेल्फ डिफरेंशिएशन, तो ये पहला टर्म बनेगा one by Q square into delta Q, जिसे मैं प्लस माइनस लिख रहा हूं एरर लिमिट में, इक्वल टू ए की पावर माइनस वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा ए की power minus two into plus minus delta A, और b की पावर माइनस वन का डिफरेंशिएशन b की पावर टू डिनोमिनेटर में कन्वर्ट हो जाएगा प्लस माइनस डेल्टा b। यहां ध्यान दें कि इन सभी टर्म में एक माइनस भी आएगा जिसे मैंने नहीं लिखा है, यानी कि आप ये मान लें कि सभी टर्म्स के माइनस को मैंने ओवरऑल कैंसिल कर दिया है, क्योंकि Q की पावर माइनस वन, A की पावर माइनस वन और B की पावर माइनस वन का differentiation minus one into Q की पावर माइनस टू, A की पावर माइनस टू और B की पावर माइनस टू होना चाहिए। सो उस माइनस को कैंसिल करके हम डायरेक्ट आउटकम लिख रहे हैं और हम देख पा रहे हैं कि ये वही आउटकम है जिसे हमने अलजेब्रा से पता लगाया था। सो, हम समझ सकते हैं कि कैलकुलस भी हमें इस आउटकम तक पहुंचा सकती है। तो चाहे आप अलजेब्रा का स्टेप यूज करें या कैलकुलस का स्टेप यूज करें, किसी भी तरीके में सॉल्व करने पर आपको जो आउटकम मिलेगा वो सेम ही होगा। सो, इस तरीके से आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बस एक गलती ना करें, एक गलती ये कभी ना करें कि वन अपॉन क्यू को one upon A plus one upon B लिख करके, कई बार स्टूडेंट इसका एल सी एम लेके क्यू के वैल्यू को A into B upon A plus B calculate कर लेता है और उसके बाद क्यू की एरर को ए में एरर, बी में एरर और ए प्लस बी की एरर के रिजल्ट से पता लगाने की कोशिश कर सक करता है। सो, ये स्टेप आप न लें क्योंकि ये गलत होगा। इस स्टेप में आप सेम क्वांटिटी के एरर को दो बार कंसिडर कर रहे हैं। सो, इस तरीके का स्टेप आप नहीं ले पाएंगे। आपको या तो कैलकुलस के इस स्टेप से या फिर अलजेब्रा में जैसा मैंने एक्सप्लेन किया उस तरीके से सॉल्व करके निकाले गए इस फॉर्मूले से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। बेसिक मेथड आप कभी भी लगा सकते हैं और अगर आप फॉर्मूला रिमेंबर करना चाहें तो इस केस का फॉर्मूला कुछ ऐसे फॉर्मेट में याद कर सकते हैं। तो इस क्लिप में हमने आपको सभी प्रकार के केसेस में, सभी ऑपरेशंस में एरर का रिजल्टेंट निकालना सिखाया। यह बताया आपको कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन के केस में एब्सोल्यूट एरर के सम के बराबर एरर क्वांटिटी में होती है, जबकि मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस में रिलेटिव एरर को सम किया जाता है। पावर रेज्ड प्रॉब्लम्स में पावर रिलेटिव एरर से मल्टीप्लाई हो जाती है और अगर हम किसी ऐसे फॉर्मूले को सॉल्व करें जिसका format one by Q equal to one by A plus one by B type का हो तो उसमें एरर का फॉर्मूला कुछ इस तरह से दिया जाएगा। सो, इस क्लिप में हमने सभी प्रकार के मैथमेटिकल ऑपरेशंस में एरर को कैलकुलेट करना सिखाया है। फर्दर क्लिप में इन्हीं पर बेस्ड प्रॉब्लम्स पे हम डिस्कस करेंगे। Thank you.